नविशा दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस Post Market Analysis में आज हमने एक मही इनिशेटिव स्टार्ट की है आज से हम सुबह मार्केट में 9 बजे लाइव आना शुरू कर दिया है और डेली कोशिश रहेगी कि 9 से 11 कम से कम 2 घंटे आपके साथ सुबह के मार्केट में आ बेल नोटिफिकेशन को अर रखिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको दाइम पी में और आप कोई भी लाइशन में इसके बाद हम एक वीडियो आपको डेली कोशिश करेंगे जहां पर हम निफ्टी पेंग निफ्टी का Post Market Analysis करेंगे देखेंगे कल निफ्टी Magnifty कैसा परफर्म कर सकती है और कौन से ऐसे कुछ स्टॉप्स है जो आने वाले दिनों में हमें कुछ मूमेंट दे सकते हैं momentum stocks या surprise या breakout stocks की discussion करने कोशिश करेंगे तो वीडियो को प्लीज अंत तक देखेगा और प्लीज अपना trade लेने से पहले अपनी analysis कर ले इस इस नॉट आ ट्रेडिंग और टिप्स एडवाइसरी इस इस ओनली ओनली ए वीडियो फोर प्योरली education learning परपस तो चले वीडियो को आग यहां से 740 के आसपास काफी दिर बजा रहा और जब बजार ऊपर गया थो उसने clearly आपको 800 रुपे तक का moment दिया वहला हो यह जो हाई लगा आज के दिन का यह लगा 830 के आसपास का वहला 740 से 830 यह बहुत अच्छा profit था गाईज अगर हम 690 के आसपास पर यहां पर बाइग किया होता तो हमें कमसे मोटा मोटा बहुत ही जवर्स प्रॉफित हमको 150 पॉइ इंटेक्ट रहने वाले बजार उसके बाद से गिरता है बजार प्रॉफित बुकिंग आती है 840 के लेवल को क्रॉस नहीं करता है वापस बजार 740 के आसपास ही आकर रुखता है 730 के आसपास की फीचर्स में क्लोजिंग होती हम फीचर्स की बात कर रहे हैं तो कल अगर हमे ट्रेड लेना होगा तो कल भी मेरी यही लेवल रहने मेला है कल भी मैं यही अनलिसिस करने वाला हूं कल भी इसी लेवल पर काम करने वाले क्योंकर 740 के ऊपर से बजार चलता है तो फिर हम अपसाइड देखनी कोशिच करेंगे नहीं तो 690 से नीचे निकलते ही अच्छा ख एक सपोर्ट लेके वाफस बाउंस पर कर सकती है बट रोज का नया बजार रोज का नया डिटा है अगर मुझे एक स्ट्राटेजी ब्लान करनी तो मेरी स्ट्राटेजी ही रहने वाली है तो 690 से 650 के बीच हुआ है 17,000 650 से लेके और 690 के बीच में मैं कहीं अपनी पोजिश से 800 पॉइंट के लिए मैं फिर से प्लेगाने वालों बजार वोलटाइल है रेंज बाउन है प्रॉफिट बुक करते चली जो भी इंट्राटे में काम करें तो और इसके बाद अगर हम बैंक निफ्टी को देखने कोशिश करें तो बैंक निफ्टी देख लिए आपके सामन करने के लिए आ सकती है कोई भी बड़ी बात नहीं है तो 37,550 के आसपास बैंक निफ्टी मिलती है तो वहां मैं लॉंग ट्रेड लेनी कोशिश करूँ और वहां पर पोदिशन बनाएंगे तो 37,500 के आसपास की लेवल पर हम कुछ चुलिए अन्टी करने कोशिश करेंगे अगर ये लेवल में मिलता है तो ये लेवल हमाले के लिए कोट डिसाइज सी बहुत कि अगर इसके नीचे बैंक निफ्टी चलती है तो फिर ये गैप फिल होते दिखाई देंगे और ये गैप फिल होने के बाद ये बजार में कोई ठीठाक सी मुमेंट आये तो और कोट चुकार चलते हैं सब्सक्वर्ण काया है तो ये सफिल के बैस वारा उते हैं हैं इसके बाद में सबिखना हूं सब्सक्राइज की कमशिए ने बहुतना शवां हुआर फार्मा को देखा है तो यह स्ट्राइट फार्मा में मुने आने वाले दिनों में एक अच्छा खासा ब्रेकाउट बनता दिखा ही तो काफी दिनों से गिर रहा है इस टोक अगर देखेंगे तो कहीं हजार रुपे से गिरता है कि ता स्टोक के 300 रुपे का लो लगा चुगा ह देखेंगें रुपे का लो लगाने के बाद में यह स्टोक अभी ट्रेट करहा है त्री हिएंडड सेवनटी फूर बनता है जो पोदिश्न लेना चाहते है जो इस टोक को मेरे सफ़ेंड फिफ्टी के आसपथ का एक मेजर मेजर लेवल रहने वाला है तो 350 के लेवल के हिसा अपसाइड इसकी पूरी खुली हुई है तो मेरे इसाब से एक स्टॉक है जो बॉटम फॉर्मेशन की तरफ हो रहा है एक राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन भी स्टॉक का बंता हो दिखाई दे रहा है तो विच इस वेरी वेरी गुड और काफी दिनों के बाद में अगर लिएग है इसमें लो वाल्यं गारे तो वोल्यंस भी बड़ी अट्रक्री दिखाई दे रही है यहाँ पे इस्टॉक के अंदर में गिर्टेवे लेवल पे अच्छी इन्स्टुशन बैंग दिखाई दे रहे है जो यहाँ पे बड़ी वोल्यूम जिस दिन आपको दिखाई सब्सक्राइब कर सकते हैं तो स्टार फार्मा विल बी मैं नेक्स टॉक फो दी कम्प्लीट नेक्स मुंथ अब इसके लगा आगर देखे तो एंबी सीसी में एक अच्छा कहा सा ट्रेड दिखाई दिया है में ब्रेक आउट बंता दिखाई दिया 40 रुपीस के उपर में और इ पर यहां पर जो एकुमिलेट करना चाहते हैं तो एक रेंज है पास रुपीस है फॉर्टीवन रुपीस के है करन माकेट पास पर इसके चांसे बहुत काव है आप यहां से इसका एक ब्रेक आउट तो मुझे होता हो दिखाई दे रहा है और इस टॉक में भी काफी अच्छ होना शुरू हो गया है और डबल बाटम फार्मेशन करते हुए यह स्टॉक उपर जाने की पूरी ताहरी करते है यह लेवल जब निकलेगा फॉर्टीवन रुपीस के आज इसका क्लोजिंग है अच्छी क्लोजिंग हुई है तो मेरे इसाब से यह नेक्स्ट जो पढ़ाव 42 के बाद में इसका 50 रुपीस के आसपर बढ़ा हो रहेगा 49 से 50 रुपीस के आसपर जब यह स्टॉक निकलेगा तो यह स्टॉक एक अच्छे भारी वाल्यूम के साथ ट्रेड करतावा दिखाई देगा और काफी दुनिया इसमें ट्रेड कर रही हुई बट हम इसमें 36 रु अपने साथ करके आपको शॉट कार्ट में 10 मिनिट की वीडियो में दे देता हूं तो यह अगर आप सीखना चाहते हैं 24 अप्रेल के दिली की क्लास है बुकिंग करा सकते हैं एक दिन की क्लास में आपको सब कुछ सिखा के रखना है आपको option chain को कैसे देखना है चार्ड में क बहुत-बहुत स्वागएता हैं और अगर अगर आप मेरा tenant retail calculator class में नहीं आ पारे हैं की दूर है तार न यPinkर मँग शाहिए तो ट्रायग ने के लिए लिघा आपको फिजब भाद में अपको हर महीं ने उसको एक्टिवेट रखना होगा अपने ट्रेणि- RAM को करेकिस कहीं नम शेक्ट कर सकते हैं इन अकूंसे इन अकूंसरे रखें तो लेजिए Já नौश underneath वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब के लिए के साथ साले बेल नुटिविशन को प्रेस रखिए और दोस्तों में शेयर का ना मत बुलिए और हाँ कल मिलेंगे सुबह नौबजे जी हाँ नौबज के छे मिनट पे लाइव मार्केट अनलिसिस करेंगे देखेंगे बजार कल क्या देगा कहां कौन से सुब्सक्राइब फशे होंगे मुझसे पूछेगा डारेक लाइव इंटरस्टिंग वीडियो होने वाला है इंटरस्टिंग सेशन होने वाला है आप याईए दोस्तों को भी लिखाईए चलतके लिए देख्यार खुश रहिए जाहें